अच्छा, आज हम जिस चीज़ पे मेनली बात करेंगे वो ये है कि डेली क्लाइमेट चेंज का डेटा जो होता है, टेम्परेचर का, ह्यूमिडिटी का और बाकी चीज़ों का, इनको कैसे किस तरीक़ेकार से स्टार्ट से एंड तक हमने देखना है। और अगर हमारे पास डेटा ट्रेन और टेस्ट दो चीज़ों में डिवाइडेड हो, then how we can actually look into the data set. ये डेटा सेट का लिंक जो है मैं बाद में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा और आपको ऑलरेडी मैंने जो डेटा है वो सेंड भी कर दिया। तो इस पर काम करना स्टार्ट करते हैं, टाइम ज़ाया किए बिना। आप वो डेटा सेट दोनों डाउनलोड कर लें, टेस्ट और ट्रेन दोनों का, and then we will see कि हमने इसको किस तरीके से प्रोसीड करना है। स्क्रीन आपके सामने नजर आ रही होगी मेरी, आप राइट? ठीक। डेटा सेट जो मेरे पास है, daily climate test and daily climate train, ये दो डेटा सेट मेरे पास मौजूद है। मैंने ये ऑनलाइन डेटा सेट लिया है और I will send you the link as well. Hopefully आप भी इस पर फिर काम कर सकते हैं। But we will start analyzing the data now. और वेदर फोरकास्ट करनी है हमने यूजिंग द Facebook मॉडल, जिसको आपने शायद सुना हो, जिसका नाम है Prophet Model. अगर आपने नहीं सुना तो it's really easy, within few lines of code आप उसको टेस्ट कर सकते हैं। और ज़ाहिर बात है ये नाम ऐसा है कि आप इसके ऊपर अगर स्टार्ट करना, काम स्टार्ट करना स्टार्ट करेंगे, you will see a big change. अगर किसी को नहीं पता कि Prophet Model क्या होता है और ये क्यों यूज़ किया जाता है, तो आजकल इसका बड़ा आ, नाम चल रहा है। अगर आप ऑनलाइन डिफरेंट ट्यूटोरियल्स देखेंगे and you will see it in few minutes, आप पूरे के पूरा एनालिसिस जो है हो सकते हैं। क्या ख्याल है, स्टार्ट करें फिर? ओके, लेट्स सी। मैं यहाँ पे अपनी एक नई ज़ीरो नाइन के नाम से टाइम सीरीज और साथ में मैं Prophet के नाम से एक फाइल बना लेता हूँ। ऑब्वियसली मैं यहाँ पे dot I P Y N भी लिखना भूल गया। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे डेटा को स्टार्ट से एंड तक एक्सप्लोर करेंगे और बड़ा ही मिनिमल कोड के साथ हम टाइम सीरीज के जो डिफरेंट सिनेरियोज हैं उनको देखने वाले हैं। ठीक है, डेटा हमारा ट्रेन और टेस्ट में ऑलरेडी स्प्लिटेड है और अगर आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे काम तो हम डेटा को देखने के बाद डेटा को अच्छे तरीके से एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिखता हूँ prophet model from Facebook to be used in time series analysis, ठीक है। यहाँ पे करने के बाद अब मैं लाइब्रेरीज को सबसे पहले इंपोर्ट करूंगा। इंपोर्ट लाइब्रेरीज, लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करने के लिए ऑब्वियसली मैं जो अपना Machine Learning का टेंसर फ्लो वाला मॉडल, बल्कि Python एम एल को यहाँ पे रन करता हूँ, जो इसके पास मेरे पास Python एम एल के हिसाब से चली हुई है। लेट मी सी, उसामा भाई कह रहे हैं कि Prophet के स्पेलिंग चेंज कर दें, ज़रा ऑनलाइन चेक कीजिएगा। ठीक है, मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले import pandas as pd, numpy as np, matplotlib as plt, seaborn as sns and import plotly dot express as p dot px। ये मैंने इंपोर्ट किया लाइब्रेरीज, मैं इन्हें रन करता हूँ और जस्ट टू कंफर्म कि ये मेरे पास इस तरीके से रन हो जाएंगी। मॉडल को जब हम इंपोर्ट करेंगे I will show you at that time, for now it's fine. अब हमने यहाँ पे क्या करना है, हमने डेटा इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट द डेटा सेट, बड़ा छोटा सा डेटा, कोई बड़ा डेटा नहीं है ताकि आपके पीसीज में भी चले। हम क्या करेंगे, df is equal to pd dot read csv। अब ये जो बीच में आने लग जाता है ना, कभी-कभी सजेशंस जो हैं वो काम खराब भी करती हैं। तो CSV के पास हमारे पास डेली क्लाइमेट ट्रेन का डेटा डॉट सी एस वी, हमने इसको इंपोर्ट करना है। और ऑब्वियसली आपको पता है कि यहाँ पे अगर हम कोटेशन मार्क्स नहीं देंगे इट विल नॉट रन। मैं डी एफ डॉट हेड करके इसको फिर बाद में देख भी लेता हूँ and the data is like this, simple, बहुत छोटा सा डेटा। और अक्सर औकात आपके पास वेदर फोरकास्ट का डेटा या आपके पास जो डिफरेंट अदर, uh, मेथड्स हैं जिसके अंदर, um, स्टॉक मार्केट डेटा वो इसी तरीके से आता है, वो ज़्यादा कॉलम नहीं होते, टाइम ज़्यादा होता है, ठीक है। तो हमने इस तरीके से इस डेटा को देख लिया। अगर हम इस डेटा की इंफॉर्मेशन देखें तो it will show us some other stuff as well, D F dot info and here it goes. आपको पता है कि चौदह सौ बासठ एंट्रीज हैं हमारे पास and it's not a big data set. Column जो है हमारे पास पांच हैं। तो अगर आप यहाँ पे गौर करें तो मैंने डेटा को इंपोर्ट करके हमारे पास पांच कॉलम आ रहे हैं, चार डेटा के कॉलम है और एक डेट का कॉलम है, ठीक है। और अक्सर औकात क्या होता है कि आप डेटा को इस तरीके से देखते हैं कि जहां पे जहां पे जो जो सी चीजें आ रही हैं आपके पास, उसको आप उसी तरीके से चार के कॉलम को चार की तरह देखेंगे और डेट को एज एन इंडेक्स कॉलम देखेंगे, ठीक है। तो you know that कि यहाँ पे हमने इंडेक्स के हिसाब से डेट को लेना चाहता है। अगर हम यहाँ पे लिखें Index column date and parse true, just a minute, date का हमारे पास जो कॉलम है उसके स्पेलिंग छोटी डी के साथ है। Let me सी। अब हमारे पास डेट जो है इंडेक्स में आ चुकी है, ठीक है, पहले इंडेक्स में नहीं थी। तो इंडेक्स का मतलब ये है कि अब जब मैं डी एफ डॉट इन्फो का कॉलम रन करूंगा मेरे पास चार कॉलम्स आएंगे और साथ में इंडेक्स बता रहा है कि एक एक दो हज़ार तेरह से लेके एक एक दो हज़ार सत्रह तक का डेटा है। ये फायदा होता है जब आप डेटा को इंपोर्ट करते हैं और डेट को एज एन इंडेक्स लें। तो पहले वो बता रहा था जीरो से इतने तक है, अब वो बता रहा है कि एक एक तेरह से लेके एक एक सत्रह तक है। So you see the swift change जो हमारे पास डेटा को इंपोर्ट करने में आती है। अगर आपने वो चेंज नहीं देखी तो मैं आपको दोबारा से वो चेंज दिखा देता हूँ ताकि आप परेशान ना हो कि चल क्या रहा है यहाँ पे। मैं ये without that D F dot info का कॉलम यहाँ पे लगाता हूँ एंड हियर यू गो। ये आपके पास जीरो से चौदह सौ इकसठ बता रहा है। जैसे मैंने डेट के कॉलम को इंडेक्स कॉलम बोला, it start showing me date like this और हमारे पास डी एफ डॉट इन्फो इस तरीके से आ गया, ठीक है। अब मैं अक्सर औकात क्या करता हूँ, प्रिंट की कमांड को यूज करता हूँ to minimize the code blocks. Print use करके यहाँ पे और एट द एंड मैं प्रिंट लगा दूंगा and then again print use करके इसके अंदर हम D F dot info use कर लेंगे and it would be easier for us to print two things at one time, ठीक है। तो ये हमारे पास ये और ये दोनों प्रिंट हो चुकी हैं। It's pretty amazing at the point कि आप एक ही प्रिंट, एक ही बॉक्स के अंदर दो इनपुट को इस तरीके से देख सकते हैं और यूजुअली हमने ये काम करना भी होता है। इसी वजह से मैं यहीं पे प्रिंट के अंदर ही डी एफ डॉट डिस्क्राइब लगा लेता हूँ, just to have an idea कि हमारे पास कौन सा काउंट है, कौन सा मिनिमम है, कौन सा मैक्सिमम है, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, मीन टेम्परेचर क्या है, so on and so forth, ठीक है। आप जैसे आपका दिल करे आप वैसे भी कर सकते हैं। आई एम नॉट सेइंग कि आपने इसी प्रोसीजर को फॉलो करना है, रादर आई वुड से कि आप अपनी मर्जी के साथ चीज़ों को मेंटेन करें और आप खुद देखें कि आपने किस तरीके से उन चीज़ों को लिखना है। मैं इसको डी एफ डॉट डिस्क्राइब को अगर सेपरेटली लिखूं तो it will show me as a tabulated form, जहां पे टेबल आएगा। प्रिंट लिखेंगे तो वो प्रिंट करेगा सिर्फ चीज़ों को, ठीक है। ओके, अब आपने इंडेक्स डेट को क्यों रखना है, उससे आपको यहीं पे इन्फो के अंदर सारी इंफॉर्मेशन मिल जानी है कि how it will work, right जी। डिस्क्राइब का पता चल गया, इन्फो का आपको पता चल गया। अब हमने सबसे पहले इसका एक लाइन प्लॉट ड्रॉ करना है, ठीक है। लाइन प्लॉट किस चीज का ड्रॉ करना है, you will see that obviously हम यहाँ पे सीबॉर्न से भी कर सकते हैं, प्लॉटली से भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिखता हूँ ड्रॉ अ लाइन प्लॉट, उसके लिए एस एन एस डॉट, मैं अगर यहाँ पे पहले से सेट कर लूँ, स्टाइल डार्क ग्रेड भी करना है तो वो भी हो सकता है, या मैं सेट के अंदर यहाँ पे डिफरेंट फिगर का साइज भी लगा सकता हूँ और बाकी चीजें भी ऐड कर सकता हूँ। सो आरसी हमने ये कर दिया, फॉन्ट स्केल भी आप कर सकते हैं, यहाँ पे स्टाइल भी आप कर सकते हैं जो डिफरेंट चीजें आपको दिखाता है, ठीक है। मैं डार्क ग्रेड करता हूँ ताकि, क्योंकि आपको पता है टाइम सीरीज का जो बेसिकली प्लॉट्स हैं वो डार्क ग्रेड ज्यादा अच्छे लगते हैं, ठीक है। नाउ वी विल सी, मैं यहाँ पे S N S dot line plot लगाता हूँ। डेटा हमारे पास डी एफ है, एक्स के ऊपर हमने हमेशा डेट रखनी होती है और वाई हमने क्या रखना है, वी हैव टू सी यहाँ पे मीन टेम्परेचर। मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे मीन टेम्परेचर रखता हूँ। लेट्स सी हमारे पास कौन सा प्लॉट आता है, and it will show me like this. ये डेटा है हमारे पास और ये प्लॉट आ रहा है। अगर आप गौर करें तो ग्यारह बाई चार का हमने ये प्लॉट बनाया और फॉन्ट स्केल हमने वन पॉइंट फाइव रखा है। अगर यही मैं जीरो पॉइंट टू रख दूं so it will go like this, बहुत कम हो गए फॉन्ट। तो आप इसके साथ प्ले कर सकते हैं because sometimes you have to make bigger plots, तो आप अपने फॉन्ट बड़े कर सकते हैं। डेटा जैसा मर्जी हो, यहाँ से फॉन्ट स्केल के साथ आप प्ले कर सकते हैं। यूजुअली पॉइंट फाइव, पॉइंट एट के करीब लोग रखते हैं, बट इट डिपेंड्स कि आपके पास डेटा डेट्स के अंदर किस तरीके से है, ठीक है। हमें रोटेशन करने की भी अभी जरूरत नहीं। सो दो हज़ार तेरह से लेके दो हज़ार सत्रह तक का डेटा हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। एंड यू कैन सी कि ये मैंने मीन टेम्परेचर को यहाँ पे प्रिंट आउट किया है, प्ले प्लॉट किया है। तो मीन टेम्परेचर का मतलब क्या है कि हर एक का एवरेज टेम्परेचर, ठीक है। मिनिमम जो मीन टेम्परेचर है हमारे पास वो है सिक्स एंड मैक्सिमम हमारे पास अड़तीस है। यानी यहाँ पे जहां से स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे छह है और यहाँ जहां पे पीक है ना ये अड़तीस है सभी के अंदर। इसका मतलब ये है कि we can have an idea कि कहाँ पे जाके टेम्परेचर चेंज हो रहा है और कहाँ पे नहीं हो रहा। तो हमारे पास ये कितने सालों का डेटा हुआ, अगर आप गौर करें, एक तेरह से लेके एक सत्रह तक कितने सालों का डेटा हुआ जी? तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, चार का, ठीक है। एंड देन हमें अब ओवर द इयर्स तो हमें पता चल गया। आप सेम प्लॉट प्लॉटली पे भी ड्रॉ कर सकते हैं, draw same plot on Plotly. तो सिंपली वही चीज है, आपको पता है पी एक्स डॉट लाइन ही लिखना है, बाकी सारा कुछ उसी तरीके से चलेगा। टाइटल भी आपने देना है तो आप दे सकते हैं। लेट मी सी यहाँ पे क्या मसला आ रहा है। X is not what, X is not the name of a column, data frame perspective, the mean temperature, humidity. Okay, let's see. अब यहाँ पे अगर आप नाम लिखेंगे तो वो कॉलम का नाम नहीं आएगा। We have to play with the index, क्योंकि हमने उसको स्टार्ट में इंडेक्स कॉल कर लिया था। अब उस डीएफ का जो इंडेक्स है हम उसको लिखेंगे यहाँ पे प्लॉटली पे, ठीक है। अगर यहाँ पे मैं डेट लिखता तो प्लॉट ना होता, यहाँ पे डेट प्लॉट हो गया है ऑटोमेटिकली जो हमने किया है एक्स पे डेट रख के, तो प्लॉटली इंडेक्स लेके उसको प्लॉट कर रही है। So you can see the bits here. अब यहाँ पे आप इसको हर एक साल को भी देख सकते हैं अपनी मर्जी से, अगर आप गौर करें।
तो यहाँ पे नवंबर दिसंबर तक हमारे पास डेटा आ रहा है and this is how it works. आपके पास हर डेट का डेटा है मीन टेम्परेचर का, ठीक है। So you can play along और यू कैन चेक दिस कि आपके पास डेटा किस किस्म का आ रहा है। हमारे पास ये तो है जी ना सिर्फ और सिर्फ किस चीज का डेटा, मीन टेम्परेचर का। अगर मैंने इसी के साथ एक और लाइन प्लॉट बनाऊं, S N S dot line plot, और मैं ह्यूमिडिटी का डेटा शो करवाना चाहूं, so it will work like this, उसी के ऊपर डेटा आ जाएगा। समझ रही बात की कि आप एक ही जगह पे एक और लाइन ऐड कर रहे हैं। अगर मैं एक और लाइन यहाँ पे ऐड करूं तो वो आ जाएगी विंड स्पीड और चौथा मीन प्रेशर। तो आपके पास एक ही प्लॉट के अंदर सारे डेटा सेट आ गए, एक ही प्लॉट के अंदर सारे डेटा सेट आ गए लाइक दिस। ये तीन है, जैसे मैं चौथे वाले को इंक्लूड करता हूं देन यू हैव फोर। मसला क्या आ रहा है, कोई समझ सकता है कि मसला क्या है इस डेटा में? अभी लेफ्ट स्केल इनका सभी का सेम नहीं है, तो अगर आपने सभी को एक ही जगह पे प्लॉट करना है then you have to scale those that data points, या आपने उसे नॉर्मलाइज करना है, ठीक है। तो इसके अंदर हम इसको नॉर्मलाइज भी कर सकते हैं, स्केल भी कर सकते हैं, इट्स अप टू अस। और हमें बेहतरीन तरीके से फिर अंदाजा हो जाएगा कि क्या ट्रेंड चल रहे हैं और किस तरीके से हमारे पास डेटा आ रहा है। अगर हमने सभी डेटा सेट को स्केल करना हो तो कौन सी हम जो अनोलॉजी है वो अपनाएंगे, जो हमने कल काम किया था मीन की वजह से। आप कई काम कर सकते हैं, आपको स्टैंडर्ड स्केलर साइकिट लर्न से मैंने बताया था, वो भी यूज कर सकते हैं। आप वहां से मिन मैक्स स्केलर भी यूज कर सकते हैं। आपने सिर्फ कोई ना कोई मेथड अपनाना है डेटा को स्केल करने का। कल मैंने मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन का तरीका भी आपको बताया, जो इक्वेशन हम बना के कर रहे थे। तो आप कोई भी डेटा पे आप काम कर सकते हैं, then you can scale the data. Data को स्केल करने के बाद आपके पास डिफरेंट किस्म के ट्रेंड्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। ट्रेंड से मुराद ये है कि एक चीज बढ़ने से दूसरे पे क्या फर्क पड़ रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसी के अंदर एक और लाइन हम ऐड करें ह्यूमिडिटी की, which is much different tuple list, okay, scatter नहीं करना, लाइन करना है, add Scatter line px dot line f f f mean temperature humidity y df humidity कर दिया उसको index scatter let's see no not like that. हमारे पास इस तरीके से शायद ये चल पड़े। यहाँ पे आना है ह्यूमिडिटी ओके चलें इनको सेपरेट अभी फिलहाल के लिए बनाता हूँ। Colour line is equal to red. No. उनके इतने हो गया। Figure add and new line. Let's see. It should work. Now working. Add new line is not defined. Okay. Hmm. ये हमारे पास डेटा है। Add another line plot inside the same figure. Not working. हाँ, आई सी. ठीक हो गया। वो अरे है इस वजह से ये काम नहीं करेगा अरे right we will see later on के ये कैसे हम इसको ऐड कर सकते हैं but for now I think that's fine. हम यहाँ पे y is equal to mean temperature कर देते हैं, टाइटल मीन टेम्परेचर का करके इसको देख सकते हैं। सो, हम जो काम करने वाले हैं बेसिकली मैं चाह रहा था कि दो चीज़ों का कोरिलेशन हम निकाल लें। So we can find out that correlation by doing another figure. अगर मैं इसको फिगर इज इक्वल टू यहाँ पे एक स्कैटर प्लॉट हम बनाते हैं, make a scatter plot between mean temperature and humidity. हम चेक करते हैं कि ह्यूमिडिटी का कोई फर्क पड़ता है मीन टेम्परेचर पे या नहीं पड़ता। Let's see, figure is equal to px dot scatter and then figure show something like this. तो अगर आप गौर करें यहाँ पे ये प्लॉट हमारे पास बन गया। इसका ट्रेंड किस तरीके से हम चेक कर सकते हैं कि इस लाइन में पॉजिटिविटी है या नेगेटिव है, किस तरीके से जा सकता है ये ट्रेंड?
कोरिलेशन अगर हम इसका देखें मीन टेम्परेचर का और ह्यूमिडिटी का, एक इसके अंदर आर्गुमेंट होता है ट्रेंड लाइन का, आप वो भी शो कर सकते हैं लाइक दिस, अगर ये ड्रॉ हो गया, यस, तो इससे हमें अंदाजा हो रहा है कि ये ट्रेंड लाइन पे आप आएंगे आपको आर स्क्वायर की वैल्यू मिलेगी। जो आर स्क्वायर की वैल्यू है वो कितनी है, पॉइंट थ्री टू आ रही है। ह्यूमिडिटी मीन टेम्परेचर प्लस निकाल के एक ट्रेंड लाइन आपके पास आई है which is showing you point three two R square की वैल्यू। अब आप अगर इसको गौर से देखें, क्या इसकी वैल्यू पॉइंट थ्री टू बनती है इस वक्त? यहाँ पे कोरिलेशन की वैल्यू कितनी आनी चाहिए मीन टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी की? अगर हम from scipy dot stats import Pearson R करें और कोरिलेशन दोनों का निकालें एंड then अगर हम उसको प्रिंट करें तो this is minus Pearson R correlation जो हमारे पास है माइनस पॉइंट फाइव है, ठीक है। हमारे पास जो कोरिलेशन आ रहा है वो इस लाइन का माइनस पॉइंट फाइव है। इसका मतलब क्या है कि जब भी ह्यूमिडिटी इंक्रीज करेगी उससे तकरीबन आधा गुना टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज करेगा। So increased in humidity can also decrease the temperature, ठीक है। तो नेगेटिव कोरिलेशन का ये होता है फायदा। आप इसी नेगेटिव कोरिलेशन को एक जो हमने प्लॉट बनाया था, अगर आपको याद हो कोरिलेशन का हीट मैप की तरीके से, वो भी हम ऐड कर सकते हैं। लेट्स सी, यहाँ पे मुझे बताया जा रहा है कि इसके अंदर अगर हम पिग डॉट ऐड करेंगे, अंडरस्कोर स्कैटर करेंगे और इस तरीके से करेंगे तो ये बन जाएगी लाइन। मोड को मैं फिनिश कर देता हूँ। इट्स नॉट वर्किंग। खैर आप, आपका मैसेज थोड़ा लेट आया था, मैंने इस वजह से मैंने कहा चेक कर लें। खैर ये हमारे पास इस तरीके से प्लॉट हुआ, प्लॉट ने हमें सही वैल्यू नहीं दी आर स्क्वायर की और आर की, तो हमने क्या किया बेसिकली उसका पियर्सन आर कैलकुलेट कर लिया विच इज दिस वन। हम क्या कर सकते हैं अब सारे के सारे कॉलम्स का आपस में पेयर प्लॉट भी बना सकते हैं। तो S N S dot pair plot, जिससे हम क्या करेंगे डी एफ के ऊपर बनाएंगे और उससे हम किस चीज को शो करेंगे, यू नो दैट कि पेयर प्लॉट थोड़ा सा टाइम लेता है। आपके पास हर एक का दूसरे के साथ लिंक निकल आया।
ठीक है, हर एक कॉलम का दूसरे कॉलम के साथ आप लिंक निकाल लेते हैं पेयर प्लॉट के साथ। तो फोर बाय फोर का हमारे पास ये पेयर प्लॉट बन जाएगा। जितने हमारे पास कॉलम है उतने हम यहाँ पे mean temperature, wind speed, pressure हो गया, और एक्स एक्सिस पे वही होंगे, वाई पे वही होंगे। तो हम इस तरीके से इसको कोरिलेशन को ड्रॉ कर लेते हैं। आप अगर चेक करें तो ह्यूमिडिटी और मीन टेम्परेचर का वही ट्रेंड बन रहा है जो हम अभी बना के हटे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे जाएं विंड स्पीड का और ह्यूमिडिटी का, वो भी नेगेटिव कोरिलेशन है। कैसे आपको भी पता है जब हवा तेज चलती है ह्यूमिडिटी जो है वो कम हो जाती है, क्योंकि वो पानी को लेके चली जाती है एक किस्म की। तो विंड स्पीड का उसके साथ भी लिंक बन रहा है। बाकी तकरीबन वही कोरिलेशन आ रहे हैं नॉर्मल से। क्या हम कोरिलेशन का make a heat map of correlation, अगर हम इसका हीट मैप बना लें लाइक दिस, तो वो ज्यादा बेहतर नहीं होगा? अब आपको जरा ज्यादा अंदाजा हो रहा होगा, जहां जहां पे आपके पास ब्लू कलर डार्कर है वहां वहां पे नेगेटिव कोरिलेशन है, जहां जहां पे आपका रेड कलर है वहां वहां पे पॉजिटिव कोरिलेशन है। तो कहां पे डार्कर ब्लू कलर आ रहा है आपको पता है ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर का, एक ये वाला खाना है, एक ये वाला खाना है, ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर का ब्लू डार्कर कलर है। और अगर हम बात करें विंड स्पीड का और मीन टेम्परेचर का, थोड़ा सा पॉजिटिव कोरिलेशन है, but this is not significant क्योंकि पांच से ऊपर नहीं है जो हमारा एक थ्रेशोल्ड होता है। इसी तरीके से अगर हम चेक करें विंड स्पीड का और ह्यूमिडिटी का नेगेटिव कोरिलेशन है, but it's not significant, something is there. तो हमारे पास जो सही तरीके से कोरिलेशन आ रहा है हम उसको ड्रॉ करके देखते हैं, पॉइंट जीरो फाइव सेवन है। इसका मतलब है जितनी ह्यूमिडिटी बढ़ती जाएगी उतना टेम्परेचर जो है वो कम होता जाएगा, या जितना टेम्परेचर ज्यादा होगा उतनी ह्यूमिडिटी कम हो जाएगी। रीजन क्या है, पानी जो है बुखारात बन के उड़ जाएगा। सो, हम ये वाला प्लॉट जो है उसे बना लेते हैं। मैं इसको डिलीट करता हूँ because it doesn't make any sense, but this is making kind of sense कि आप बेसिकली कोरिलेशन निकाल के उसका और आप यहाँ पे उसको एनोटेट कर दें। So this thing give gives us more accurate results than this one, ठीक है। आप ये भी बना सकते हैं जस्ट टू शो कि कहाँ पे किस तरीके से ट्रेंड आपका आ रहा है। अभी हमने डेटा स्केल नहीं किया, अभी डेटा स्केल्ड नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, लेट्स स्केल द डेटा। उसके लिए एस के लर्न से मिन मैक्स स्केलर हम निकाल लेते हैं, या हम स्टैंडर्ड स्केलर निकालना है वो निकाल सकते हैं। मुझे मिन मैक्स स्केलर थोड़ा सा ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन there are few things to keep in mind. Min max scaler क्या करता है, वो आपको जीरो से कहां तक की वैल्यू देता है, स्टैंडर्ड स्केलर माइनस से प्लस तक देता है, मिन मैक्स जो है जीरो से ऑनवर्ड देता है, ठीक है। सो हम यहाँ पे कौन सा स्केलर यूज करेंगे depends on the data points. अब हम डेटा पॉइंट्स देखते हैं कि हमारे पास डिस्क्राइब के अंदर किस तरीके से पॉइंट्स आ रहे थे। मिनिमम में हमारे पास कोई नेगेटिव वैल्यू है, मीन प्रेशर की है, विंड स्पीड वैसे जीरो है, ह्यूमिडिटी ये है, मीन टेम्परेचर ये है, तो हम इन तीनों पे लगा सकते हैं मिन मैक्स स्केलर और इस पे स्टैंडर्ड स्केलर लगा सकते हैं, राइट, ऐसे ही है। तो ये हम पे डिपेंड करता है कि हमने किस तरीके से इस स्केलर को यूज करना है, ठीक है। और सेकंड तरीकाकार ये है कि आप इसका मीन लेके और स्टैंडर्ड डेविएशन लेके उससे आप मल्टीप्लाई कर दें, but we will use here min max scaler first, और फिर हम आगे देखते हैं कि हम क्या करते हैं। ये मैंने डी एफ स्केल्ड कर लिया। अब डी एफ स्केल को अगर हम चेक करें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से वैल्यूज आ रही हैं। ये हमारे पास वैल्यूज हैं और मिनिमम सभी का क्या हो गया, जीरो, मैक्सिमम सभी का क्या हो गया, वन। तो मिन मैक्स स्केलर जीरो से वन तक लेके जाता है वैल्यूज को, ठीक हो गया। अगर मैं कॉमा यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर लगा दूं और यहाँ पे हम मिन मैक्स स्केलर की बजाय स्टैंडर्ड को लगा दें, देन हमारे पास मिनिमम जो है आप चेक करें इस तरीके से आ जाएगी और मैक्सिमम इस बेस पे आ जाएगी। और बेसिकली इसके अंदर आपके पास माइनस से लेके प्लस तक based on the standard deviation सारी चीजें चेंज हो रही होती हैं। और अगर आप स्टैंडर्ड, अ, स्केलर की इक्वेशन चेक करें तो ये सेम वही इक्वेशन है जो कल हमने लगाई थी मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन की बेस पे, कि एक पॉइंट से कितना लेफ्ट साइड पे और पॉजिटिव साइड पे मूव करता है। तो मैं यहाँ पे प्रेफर करूंगा स्टैंडर्ड स्केलर को लगाना। And now we will see make a correlation heat map of scale data. तो मैं सिंपली वही वाला स्केल डेटा का हीट मैप बनाता हूँ। एंड नाउ यू सी कि हमारे पास स्केल तो हमने डेटा किया लेकिन कोई चेंज नहीं आई। तो यही थ्योरी है कि स्केल करने से आपके रिलेशनशिप में चेंज नहीं आती बट प्लॉटिंग में चेंज आती है। Now what we will do, यहाँ पे कोई चेंज नहीं है, we won't see any change. अब अगर आप सेम यही वाली चार लाइनों को प्लॉट करें, स्केल डेटा पे मैं बात कर रहा हूँ, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और मैं यहाँ पे data D F underscore scaled कर लेता हूँ।
अब आप चेक करें, आपका डेटा स्केल हो गया है, लेकिन एक ऐसी एनोमली है आपके पास जहां पे इतना हाई डेटा है वो स्केल होने के बाद भी तीस के करीब है। हजार वैल्यूज थी उसकी, टेन थाउजेंड प्लस समथिंग होगी, वो कहां पे आ गया? इस जगह पे आ गया, मतलब तीस के करीब आ गया। तो ये हमारा क्या होगा, आप समझ आइए आपको? अगर मैं लास्ट वाले को निकालता हूं यहां से तो इस तरीके से हमारे पास डेटा आ जाता है। तो आप चेक कर सकते हैं कि हमने डेटा को स्केल तो किया है, but there is something still missing. और वो कौन सी चीज है जनाब? आपका डेटा का ट्रेंड। अगर हम इन वैल्यूज पे देखें तो यहाँ पे अगर मैं इन तीनों को प्रिंट करता हूं तो कुछ इस तरीके से आ रही हैं, उनके अपने अपने पॉइंट्स हैं, लेकिन जैसे हमने उन्हें स्केल किया है तो हमारे पास वैल्यूज जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर स्केल होके आने लग गई हैं। तो हमें स्केल करने की जरूरत इस वजह से पड़ी थी इस डेटा को, क्योंकि हमारे पास जो प्रेशर का डेटा था वो बहुत हाई था, मतलब टॉप क्लास का था। अगर मैं इसको इस तरीके से दिखाऊं तो ये सभी को सप्रेस कर रहा था। हमने सोचा चलो स्केल करते हैं, but then when we draw without scaling तो हमारे पास कुछ इस तरीके से डेटा आने लग गया। ठीक है, so it depends on your choice कि आपने स्केल करना है या नहीं करना। फॉर नाउ अगर आपने इसको विजुअलाइज करना है स्टिल इट्स फाइन, आप इन तीनों को एक ही प्लॉट में देख सकते हैं जीरो से हंड्रेड तक, और टेम्परेचर का स्केल भी तकरीबन सेम सेम होता है, आपके पास ह्यूमिडिटी का भी तकरीबन उतना ही होता है परसेंटेज के अंदर, और विंड स्पीड का भी डिपेंड करता है कितना हो रहा है। सो एट द एंड ना स्केल करें तब भी आप इसको प्लॉट कर सकते हैं और आप इस पे एनालिसिस कर सकते हैं। अब अगर आप ये कहें कि आउटलायर स्केल करने से पता चला है, तो यहाँ पे भी तो वही आउटलायर है, कोई डिफरेंट तो नहीं हो गया। तो अगर मैं यहाँ पे मीन प्रेशर को ड्रॉ करूं, अगर मैं यहाँ पे मीन प्रेशर को ड्रॉ करता हूं, आप चेक करें कि ये वैल्यू हमारे पास जो दे रहा है ये 28 मार्च की है। पिन पॉइंट कर दिया हमने कि 28 मार्च को प्रेशर बहुत हाई कैलकुलेट हुआ है, which is more than 7000। और जो वैसे वैल्यू है हमारे पास, अगर डिस्क्राइब में हम जाएं, प्रेशर की एवरेज वैल्यू जो है वो 10 मतलब 1000 के करीब है। तो ये जो मैक्सिमम हमारे पास छिहत्तर सौ नवासी आ रही है, इसको अगर हम रिमूव कर दें तो मेरे ख्याल से ये सेट हो जाएगा काम। अब यहाँ पे चेक करें, हमारे पास ये वैल्यू आ रही है 28 मार्च की। अब आप मुझे बताएं कि एग्जैक्टली 28 मार्च की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करके आउटलायर को रिमूव कर सकते हैं। मैंने आपको तरीके बताए थे कि आप पिछली और अगली वैल्यू का प्लस माइनस करके एवरेज ले लें, या आप पूरे मीन के साथ इसको रिप्लेस कर दें, या आप बेहतर ये होगा कि पिछली वैल्यू को यहाँ पे एज इट इज लिख दें या अगली वैल्यू को एज इट इज लिख दें। तो मेरे ख्याल से बेस्ट वे ये है कि सताईस और उनतीस मार्च का एवरेज लेके यहाँ पे ऐड करें। So how will you do that? कैसे करेंगे? कोड लिखेंगे जरा आप। ये प्लॉटली का फायदा ये है कि हमें फौरन पता चल गया अट्ठाईस मार्च की डेट में मसला है।
तो इसका बेस्ट और आसान वे जो है वो एक ये वाला तरीका कार है, एक छोटा सा कोड यहाँ पे मैंने लिखा है। आप पहले तो उस एग्जैक्ट पॉइंट को नन कह दें कि कोई वैल्यू नहीं है, वो नैन कह दें उसे एग्जैक्टली उस पॉइंट को। फिर आप इंटरपोलेट का मेथड लगा दें सिंपली, ये ऑटोमेटिकली उसे इंटरपोलेट कर लेगा, ठीक है। तो ये पांडा के अंदर ही है मेथड हमारे पास टाइम वाला यूज करना है, यानी कि टाइम की बेस पे इंटरपोलेट कर दो, ठीक हो गया। तो हमारे पास ये वैल्यू 1012 के करीब करीब आ गई, right. So this is one of the methods, आप इसे यूज करके बाद में चेक भी कर सकते हैं। And then if you plot it again तो आपके पास होपफुली ये वाली चीज जो है वो चेक हो गई। अब आपके पास बाकी डिफरेंट डेज की भी वैल्यूज हैं, आप उनको भी चेक कर सकते हैं if they are really outliers या नहीं, आउटलायर हैं या नहीं है। So you need to check those और इसको फाइंड आउट कर सकते हैं आप अपनी मर्जी से। बेसिकली ये ट्रेंड के अंदर यहाँ पे जो चेंजेस आ रही हैं ये जून और जुलाई के अंदर आ रही हैं, अगस्त के अंदर, सॉरी, यहाँ पे भी अगस्त के अंदर है, यहाँ पे भी अगस्त के अंदर है। और ये अब अंदाजा कैसे लग सकता है कि ये वाला चेंज जो है ये खतरनाक है या नहीं है? We can see that by drawing different things. अब आप अगर चेक करें कि यहाँ पे आपको कोई चीज नजर नहीं आ रही होगी, but if you highlight those point जहां के जहां पे हमारे पास ये वाली वैल्यूज थी, तो अगर विंड स्पीड और बाकी में भी कोई एनोमली है, इसका मतलब वहां पे या तो बहुत तेज आंधी आई होगी या something happened at that point, otherwise वो आपके सिस्टम की एरर है, ठीक है। तो अगर आपका लिंक बन रहा है, फॉर एग्जांपल एक स्पेसिफिक को वाकया हुआ है कि वहां पे अल्लाह ना करे कोई ब्लास्ट हुआ है या कोई जहाज वहां पे ऐसा गिरा है जिससे पूरा एनवायरनमेंट चेंज हो गया, या किसी ने फॉर एग्जांपल कोई फ्लड आया या समथिंग हैपन ओवर देयर, तो उन डेट्स के अंदर इनोमली होगी। Otherwise you can pin point those points like this one, इनको नैन करके आप फिर इंटरपोलेट में रिप्लेस कर सकते हैं। और हाउ इज इट पॉसिबल कि पीछे सारा प्रेशर और बाकी चीजों का वैल्यू सही आ रही है, यहाँ पे एक एक दिन की खराब हो रही है, ये दिन की, ठीक है, सही है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो सिर्फ एक एक दिन में ये क्यों खराबी आ रही है, वो भी प्रेशर इतना कम और ज्यादा कैसे हो रहा है। So we need to see that one, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारे पास डेटा है, बेसिकली ये भी हो सकता है कि ये पास्कल के अंदर हो या बार्स के अंदर हो। सो वी कैन से कि उस दिन क्या कोई मेंटेनेंस हुई है या नहीं हुई है। तो ये वो एनॉमलीज हैं जो आपको बताती हैं कि अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और आप कह सकते हैं कि यार उस दिन कौन डेटा लेने गया था, हो सकता है किसी इंटर्नी ने डेटा कलेक्ट किया हो, या हो सकता है किसी ऐसे बंदे ने डेटा कलेक्ट किया हो जिसका एक्सपीरियंस नहीं है। So at the end you can actually interpolate that data. अगर ये एक ट्रेंड की फॉर्म में आ रहा होता ना, ऐसे ऊपर जा रहा है फिर नीचे आ रहा है, that was a different thing. अगर वो आप देखें, यहाँ पे इसको हम जूम इन करते हैं तो ये ट्रेंड नहीं है, एक एक दिन का डेटा है ये, चेक करें।
ट्रेंड नहीं है, ये एक दिन का डेटा है, ठीक है। So it's up to you what how you can deal with this data. बहरहाल ये चीजें इस तरीके से आप, अ, आउटलायर्स को निकाल सकते हैं और आउटलायर्स को फाइंड आउट भी कर सकते हैं। अगर कोई मिसिंग वैल्यूज हैं, वो ज़ाहिर बात है टाइम सीरीज के डेटा के अंदर बहुत कम होती हैं, बट अगर हैं तो आप उन्हें भी ड्रॉ कर सकते हैं। स्केल के बाद आप उनका अगर कोरिलेशन लेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, but at the end you can draw them together. वो हमने यहाँ पे करके भी देखा है कि हमने सारी की सारी वैल्यूज को इकट्ठे ड्रॉ करके देखा यहाँ पे, तो हमारे पास कुछ इस तरीके से एक प्लॉट बन रहा है। बट you know कि ये वाला प्लॉट जो है ये कोई सेंस नहीं बना रहा फिलहाल। तो हम क्या करेंगे, अब हमने एक और काम करना है, हमने टेम्परेचर चेंज को चेक करना है कि किस तरीके से टेम्परेचर चेंज हो रहा है। सिर्फ एक पैरामीटर को लेके चलेंगे, फिर आगे चलेंगे, फिर अगले पैरामीटर को लेके चलेंगे, उसकी चेंज देखेंगे, फिर उससे अगले की देखेंगे। So there are few terms जो अब हम देखने वाले हैं। अ, तो लेट्स सी कि कौन कौन सी चेंज हम किस तरीके से देख सकते हैं। टेम्परेचर चेंज की बात कर रहे हैं। हमने क्या किया, मंथ और ईयर की बेस पे हमने दो कॉलम ऐड कर दी कि मंथ कौन सा है उस साल का और ईयर कौन सा है उस साल का, ठीक है। और किया ही हमने कैसे है, हमने जो हमारे पास डेटा आ रहा था इंडेक्स का उसका सिर्फ महीना यहाँ पे लगा दिया, जो डी एफ डॉट, अ, स्केल का इंडेक्स आ रहा था उसका सिर्फ साल यहाँ पे लगा दिया। क्योंकि हमारे पास फॉर्मेटिंग जो है डेट टाइम के अंदर है, तो हमने मंथ और ईयर को सेपरेट कर दिया, ठीक हो गया। इसमें जो मंथ था वो उनको पता है ऑटोमेटिकली ये है, इसमें जो ईयर था उनको पता था सब डेटा को कि ऑटोमेटिकली ये है। But still to find out के सब कुछ ठीक हुआ है, D F scaled dot unique नहीं डॉट, मैं यहाँ पे लिखता हूँ मंथ डॉट यूनिक, तो मेरे पास एक से बारह आ रहे हैं, एवरीथिंग इज फाइन। अगर एक से इकतीस तक होता तो something was wrong with the date format, समझ आई बात की। And now we will see कि ईयर हमारे पास कितने हैं यूनिक वैल्यूज उनकी निकाल के, दो हज़ार तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, पाँच साल हैं, बट एंड वाला जो है वो यकम जनवरी तक का डेटा है दो हज़ार सत्रह का। सो यू नो कि चार साल का टोटल डेटा है। तो हमने ये वाले कॉलम ऐड कर दिए। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे इस डेटा को प्लॉट करके देखते हैं बेस्ड ऑन।
ईयर और मंथ, ठीक है। हम कैसे उसको प्लॉट कर सकते हैं? सिंपली आप क्या करेंगे, टेम्परेचर का वही डेटा लाइन प्लॉट की बेस पे आप प्लॉट कर सकते हैं, S N S dot line plot, और डेटा एक्स में हम मंथ रख देंगे, वाई पे मीन टेम्परेचर, और ईयरली हम चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से वो चेंज हो रहा है, लाइक दिस। अब हमारे पास जो प्लॉट बन रहा है ना, हमारे पास एक दो तीन चार पांच सालों की अलहदा लाइनें बन गई हैं और हर साल का डेटा हमारे पास आ गया एक से लेके बारह तक का डेटा। अगर मैं यहाँ पे एस एन एस नहीं P L T dot X lim लगाऊं तो हमारे पास इसको मैं एक से बारह तक को लिमिट कर सकता हूँ, बल्कि जीरो से बारह तक करते हैं, और स्टेप जो है हम यहाँ पे वन का कर दें, change the x limit and with one step. Something is wrong. Let me see. खैर, तो इस तरीके से हमारे पास पांच सालों का डेटा आ गया। लेकिन अगर अभी भी आप ह्यू की बेस पे नहीं करना चाहते तो आपके पास बारह महीनों का डेटा आ जाएगा throughout the whole data set. ये हमारे पास होल डेटा सेट का बारह महीने का एवरेज डेटा है, और ये जो साइडों पे आ रही है this is called standard deviation, जो फैलाव आ रहा है, ठीक है, क्योंकि हमारे पास पांच सालों का डेटा सेंटर में लाइन है और उसके साइडों पे फैला हुआ है। अगर मैं hue is equal to year यहाँ पे करता हूं तो ये मेरा सालों के ऊपर मुहीत डेटा आ जाएगा। इस तरीके से हम सेम चीज को प्लॉटली में भी ड्रॉ कर सकते हैं, और उसको ड्रॉ करने का फायदा ये होगा हमारे पास कि डेटा के साथ हम सही तरीके से खेल सकते हैं। लेट्स सी, डेटा हमारे साथ ही खेल गया अभी फिलहाल के लिए, तो वी हैव टू फॉलो कि ये किस तरीके से हम चेंज करते हैं इसको। ईयर को मैं रिमूव करता हूँ। Now let's run this. X month by mean temperature. Why is this happening? Let me see. TF के ऊपर अगर हम लगाएं, स्केल पे ना लगाएं तो हाँ, ओके, सेम वही चीज।
Yes, now it's working fine. हर दफा सेम मसला। आपके साथ भी हुआ किसी के साथ ये इशू? जब आप डिफरेंट लाइब्रेरीज को यूज करते हैं ना तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी ये काम होता है। ये कलर था कि ह्यू था? कलर ही था आई थिंक। उसके अंदर ईयर हमने लिखा ही नहीं है तो ये स्केल्ड आ जाएगा। स्केल के अंदर ईयर है, scaled dot index temperature year colour, let's see, and this one goes there. अब आपके पास ये वाला जो डेटा आया है ये बेसिकली चार सालों का डेटा, आपको पता है कि चार सालों का डेटा है, सत्रह का डेटा नहीं है, सत्रह की पहली तारीख को कलेक्ट किया हुआ डेटा है। तो आपको हर साल का डेटा इस तरीके से नजर आ जाएगा। पिछले जहां पे हमने किया था line plot, this is different lines, ये एक ही जगह पे डेट को इंडेक्स रख के चार सालों का डेटा आपके पास आ जाता है। अगर आप इसका टॉप का डेटा देखें तो पहले साल का हमारे पास हाईएस्ट टेम्परेचर कितना है, वन पॉइंट सेवन आ रहा है, क्योंकि स्केल डेटा है हमारे पास। और यहाँ पे कितना है, यहाँ पे वन पॉइंट सेवन है। जब हम प्लॉटली में प्लॉट बना रहे होते हैं तो आपको क्या लगता है कि हमारे पास स्केल डेटा कोई सेंस बना रहा है? कोई सेंस नहीं बना रहा। सो विल गो बैक, और ये जो काम मैंने स्केल डेटा पे किया है ना, सेम मैं काम करने लगा हूं अपना नॉन स्केल डेटा पे। कॉपी करता हूँ, रीजन उसकी मैंने आपको बता दी है क्योंकि ये सेंस नहीं बनाता, अदरवाइज ये कैलकुलेशन के लिए तो ठीक है स्केलिंग करना, हमें चेक करने के लिए कि कौन कौन सा आउटलायर और तीनों का डिफरेंस क्या आ रहा है, but for the other side simple एक चीज के ट्रेंड को देखने के लिए हमें स्केल करने की जरूरत नहीं है। Now it's fine. मैं ये डेटा इसको कॉपी करता हूँ, पेस्ट, स्केल को मैं रिमूव कर रहा हूँ सिर्फ इसमें से, बाकी वही चीज है। लेट्स सी नाउ. अब ये सेंस बना रहा होगा आपके सामने कि यहाँ पे अड़तीस डिग्री टेम्परेचर मैक्सिमम है, यहाँ पे अड़तीस इशारिया पाँच है, यहाँ पे सैंतीस गया मैक्सिमम, यहाँ पे अड़तीस गया। बाय द वे ये जो डेटा है ये, अ, दिल्ली का क्लाइमेट चेंज का डेटा है, ठीक है, और ये अवेलेबल था ऑनलाइन तो आई टुक इट, और यहाँ पे आपको मैं सारा दिखा रहा हूँ। अगर ये किसी कैनेडियन कंट्री, अ, कैनेडियन सिटी का होता तो क्या हाल होता, यू नो दैट, समझ रहे हैं बात को। अगर मुल्तान का होता तो पचास के करीब पहुंचता, जैकबाबाद सिब्बी का होता तो पचास के करीब पहुंचता। तो इसका मतलब क्या है, अगर टाइम सीरीज के एनालिसिस को आप अच्छे से परफॉर्म करें तो आप लोकेशन के करीब करीब नहीं पहुंच जाते डेटा को देख के कि ये किस, अगर आपके पास ऐसा डेटा हो पाकिस्तान का, आपको अगर सिर्फ मैं ये कहूं कि दो हज़ार तेरह में मैक्सिमम ये टेम्परेचर गया, दो हज़ार सोलह में ये गया, आपको सिटी का नाम बताऊं, आप सॉर्ट आउट कर नहीं सकते कि किस जगह पे करके सिटी होगा। ये मिनिमम और मैक्सिमम दोनों बता दिए जाएं। मिनिमम यहाँ पे कितना है जी हमारे पास, छह डिग्री। अब छह डिग्री मिनिमम कहाँ पे होता है, आपको भी पता है कि ये नॉर्दर्न एरियाज में तो होने नहीं वाला, वहां पे तो माइनस में भी चला जाता है। सो आप स्नो वाली चीजें सारी निकाल देंगे।
सारे सिटीज, तो आपके पास एक ट्रेंड बन जाएगा। तो डेटा जो है आपको बहुत चीजें बताता है, खास तौर पे जब इन्वेस्टिगेशंस के अंदर आप इन चीजों को देखते हैं ना, जब आपके पास डेटा आता है, you can do a lot of things, ठीक है। अब एक फील्ड के बारे में मैं एक ब्लॉग पढ़ रहा था, मैं अभी आपको उसका इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ, फोरेंसिक्स data science. कि आप डेटा के बेस पे जो किसी के मोबाइल से मिला होता है या जो किसी के फॉर एग्जांपल क्रिमिनल्स होते हैं उनके कंप्यूटर से मिला होता है, उसके एनालिसिस के थ्रू आप कैसे अंदाजा लगा सकते हैं कि इसने असल में क्राइम किया या नहीं किया। So there are many things involve in that. और ऑब्वियसली ये एक नया फील्ड है, बिल्कुल नया फील्ड है, but people are working on these things. खासतौर पे कंप्यूटर साइंटिस्ट का यही काम होता है। आपने देखा होगा अक्सर औकात मूवीज के अंदर एक चाइनीज या इंडियन बंदा बैठा होता है जो सारी कोडिंग कर रहा होता है। पहला चाव वाला सीरीज अगर किसी को पता है, वहां पे पूरा पाकिस्तान में बैठ के वो कंट्रोल कर रहे होते हैं। So we have that thing in our in our mindset, और ये हम इसको काबिल कबूल बना सकते हैं। बाय द वे, ये आपको बताने का फायदा ये था कि आप इस तरीके से ट्रेंड देख सकते हैं। चलो ये सारी बातें हो गई या ट्रेंड देख लिया। अब मॉडल को यूज करते हैं यहाँ पे। Let's use the Prophet model from Python. उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो इस मॉडल को इंस्टॉल करेंगे। आपको एक नई चीज बता दे तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਲੇਟ ਪਤਾ ਚੱਲੀ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ मतलब कोर्स भी करवा के। इस जगह पे क्लिक करो ना, नीचे टर्मिनल ओपन हो जाता है। इस जगह पे ये जो है ना, ये वाला button toggle panel, command J या कंट्रोल जे क्लिक करो तो नीचे टर्मिनल आ जाता है या चला जाता है। मैं खप गया ऊपर जा जाके टर्मिनल पे चेक करते हुए। तो वह भी किसी का एक मैं शॉर्ट देख रहा था, उसको कहता now let's go to terminal, और उसने बटन दबाया, मैं परेशान, मैंने कहा वीएस कोड जिंदाबाद। लेकिन ऐसे पता चल जाता है। सो, यहाँ पे क्लिक करके मैं यहाँ पे कंट्रोल सी कर, एल करता हूँ ताकि सब कुछ क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे टर्मिनल पे आ जाता हूँ। मैं बेसिकली अपना कोंडा एनवायरनमेंट जो है उसे एक्टिवेट करूंगा यहाँ से, क्योंकि मैं उसके अंदर कर रहा हूँ काम। Mamba activate activate Python underscore M L, ये आ गया। अब इसके अंदर पिप इंस्टॉल, आपने जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, जो इसका नाम ही प्रॉफेट है, पिप इंस्टॉल प्रॉफेट आप कर लीजिएगा। तो आपके पास ये पूरा का पूरा जो forecasting weather using Python, ये पूरा का पूरा एक मॉडल है जो Facebook की तरफ से बना हुआ है, वो आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, मैंने नहीं किया, मैं अभी कर रहा हूँ आपके सामने ताकि आप इसको फॉलो कर सकें। It's very small one, आप इसे इंस्टॉल करें। I am coming back in a minute.
जी, आपने इंस्टॉल कर लिया होगा ये वाला पैकेज जो है, otherwise it sometimes it also takes time क्योंकि बिल्ड करता है ये व्हील के थ्रू, इस वजह से मैंने आपको कहा था कि इसको आप इंस्टॉल कर लें। नहीं, मैंने इसको Python एमएल वाली इन्वायरमेंट में किया, आप कर सकते हैं टेंसरफ्लो वाली में, इट्स अप टू यू। ठीक है जी, मेरे पास इंस्टॉल हो चुका है, आपके पास भी हो जाएगा, इट विल टेक टाइम। एक बात बता दूं, ये वो वाला मॉडल है जो Facebook ने डेवलप किया और Forecasting के लिए सबसे बेस्ट मॉडल है इस वक्त। मतलब अगर आपके पास छोटा डेटा सेट है और आपके पास टाइम नहीं है, you just want to see some kind of prediction, तो फ्यू लाइंस ऑफ कोड के अंदर आप ये मॉडल जो है उसे लगा सकते हैं। ठीक हो गया जी, चलें जी आगे चलें फिर। इसमें एक ट्रिक है थोड़ी सी, वो ट्रिक क्या है कि ये आपको फोरकास्ट करके देता है data based on two columns, एक डेट्स का कॉलम है और एक आपका जो आपका मेन टेम्परेचर या कोई भी चीज़ आप लेते हैं उसका कॉलम है। तो आपका डेटा ये लेगा, फॉर एग्जांपल आपका अगर डेटा है मीन टेम्परेचर का, तो आपको उसको रीनेम करना पड़ेगा। आपका डेटा अगर डेट में है तो उसको भी आपको रीनेम करना पड़ेगा, और otherwise you can use the indexes. ठीक है, तो उसके लिए आपको थोड़ी सी कोडिंग के अंदर घुसना पड़ेगा और फिर you can actually work on the data set. बहरहाल अगर आप चाहें तो ना भी करें इसको rename, so it will be working fine, लेकिन अगर आप इसको रीनेम कर लेंगे तो इट वुड बी ग्रेट। अब आपके पास जो डेटा है वो समथिंग लाइक दिस है, डी एफ डॉट हेड अगर मैं करूं तो ये आपका डेटा, ठीक है। अब आप गौर करें, डेट तो हमने डायरेक्टली इंडेक्स बनाए हुए हैं, ऐसे ही है। अगर मैं ऊपर जाऊं सबसे ऊपर यहाँ पे और इसको एक दफा रन करूं तो मेरे पास अगर मैं दोबारा से इसको लाऊं तो डेट एज ए कॉलम आ चुका है, ठीक है। अब हमने करना क्या है, हमने डेट और मीन टेम्परेचर के कॉलम को रीनेम करना है, रीनेम द कॉलम्स। रीजन ये है क्योंकि Prophet जो है मॉडल, ये डेट को एज ए डीएस लेता है और जो आपका वेरिएबल होता है उसको एज ए वाई लेता है। तो आपने जो नेम चेंज करने होते हैं उसको लगाने के लिए, so you have to rename the model. Like for example अगर आपके पास अगर मैं इसको कहूँ डी एफ और इसके अंदर कॉलम्स मीन टेम्परेचर को वाई के अंदर आप कर सकते हैं, और यहाँ पे जो डेट है इसको आपको करना होगा कॉलन डी एस, इस तरीके से, ठीक है। डेट को आपने डी एस बोल देना और मीन टेम्परेचर को आपने वाई बोल देना सिंपली। तो होगा क्या, आपके पास डी एफ डॉट हेड इस तरीके से आ जाएगा। कोई भी चेंज नहीं हुई, सिर्फ ये नाम चेंज किए हमने, नथिंग एल्स। सही है। चाय बनाई बाहर रखी हुई थी, ठंडी हो गई। खैर अब आगे चलते हैं। मैं यहाँ पे कुछ लाइनें लिखता हूँ। फ्रॉम Prophet इंपोर्ट Prophet, ठीक है। अब मॉडल हमने यहाँ पे जनरेट करने से पहले सिंपली अगर इसको मैं रन करूं तो it should give us green tick. अगर इसमें कोई एरर हुई तो आपकी इंस्टॉलेशन ठीक नहीं हुई, पहली चीज। सेकंड काम क्या करना है, अब हमने from Prophet dot plot import plot Plotly and plot components Plotly, ये दो चीजें हमने ले आनी। इससे क्या होगा, आपका टाइम सीरीज का डेटा प्लॉट भी हो जाएगा। फिर हम मॉडल कॉल करेंगे, call the model, model is equal to Prophet, जो सिंपल हमने ऊपर इंपोर्ट किया जैसे साइकिल लर्न में करते थे। मैं हर स्टेप पे जानबूझ के इसको एंटर मार के चेक कर रहा हूँ कि एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन और नॉट। फिर हम इसको क्या करेंगे, मॉडल डॉट, सबको पता है यार, फिट कर लेंगे। फिट किस पे करना है, डीएफ के ऊपर। फिर इसके बाद अगला काम क्या है, आप सिंपली इसकी फोरकास्ट्स बनाएंगे, ठीक है। फोरकास्ट कैसे बनाएंगे, आपने फ्यूचर डेटा फ्रेम उसका बना देना, पीरियड भी बता देना और वो इसको प्रेडिक्ट करना स्टार्ट कर देगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लिखता हूँ फोरकास्ट, फोरकास्ट, तो model dot make future data frame, future का डेटा फ्रेम बना दो, पीरियड इतना रख लो, एंड देन हम बेसिकली चेक भी कर सकते हैं कि ये डेटा सेट कैसा बना हुआ है, and then we can work other, uh, on the further steps. लेकिन प्रेडिक्शंस अगर आप करें तो मॉडल डॉट प्रेडिक्ट और फोरकास्ट के ऊपर आपने लगाना है। हुआ क्या है यहाँ पे, आपने पहले मॉडल को बनाया, उसको ट्रेन किया, ट्रेन करने के बाद आपने क्या किया, फोरकास्ट का फ्यूचर डेटा फ्रेम एक बना दिया, ठीक है। अब उसकी बेस पे आप फिर प्रिडिक्ट करना स्टार्ट करते हैं फोरकास्ट को। लेट्स सी, अब यहाँ पे अगर हम प्लॉट करें उसको, या इसको वैसे भी देख सकते हैं बाय द वे इस तरीके से, जो हमें एरर दे रहे हैं, लेट मी सी कि एरर क्या है। It shouldn't happen most of the time during the optimization command. Python ML, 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 ML.
डायरेक्टरी का issue. Let me see. I was expecting something to happen. Still it's making problems. See, restart kernel साहब करते हैं। यहाँ से मैं सारे ऊपर वाले रन करता हूँ। Still making issues. यहाँ पे भी इशू आ रहा है। यहाँ पे भी इशू आ रहा है। कर्नल साहब मेरे ठीक हैं, Python अंडरस्कोर एम एल वाले ही हैं। मॉडल डॉट फिट के ऊपर भी मैं लगाता हूँ, यहाँ तक ठीक है, मतलब डेटा में कोई प्रॉब्लम है अभी। मैं सी क्या प्रॉब्लम है। प्रिंट टी एफ करते हैं, D S Y humidity, wind speed, temperature, year and month नहीं है इसके अंदर, वो ऐड कर लेते हैं। दो चीजें हैं हमारे पास, ठीक है। लाइब्रेरी नॉट लोडेड। आप लोगों के पास ये वाली कमांड रन हो रही है? मेरी लाइब्रेरी का इशू बना हुआ है, I will see that.
<clears throat> I'm reinstalling that. Let's see अगर ये अब काम करता है। अगर नहीं किया then we will see कि मसला क्या है। यहाँ तक ठीक चल रहा है। जैसे हम मॉडल डॉट फिट डी एफ करते हैं, yes now it's working fine kind of. Hopefully अच्छा काम करेगा। अगर ना किया इसने काम तो मैं फिर कोई और इसका जुगाड़ लगाते हैं। Yes now it's working. Installation का इशू था पिप के साथ, अक्सर औकात इंस्टॉलेशन जो है मेरे पास वो ठीक नहीं चलती। So now it's fine, it's working fine. Mamba का सीन जबरदस्त है ये, इससे सारी की सारी डिपेंडेंसीज भी इंस्टॉल हो जाती हैं। सो आई डिड दैट, मैंने प्रेडिक्शंस बनाई हैं and it's working fine until now. अब इसको प्लॉट करते हैं, प्लॉट, प्लॉटली एंड मॉडल और फोरकास्ट को हमने प्लॉट करना है। एंड हियर यू गो। इस वजह से मैं इसके पीछे पड़ा हुआ हूँ और कोई मसला नहीं है कि ये मॉडल इस बेस पे चलता है। अब इसने किया क्या है, एक डेटा सेट बनाया, उसके ऊपर प्रेडिक्शन की और जो पहला डेटा सेट है उसके ऊपर उस प्रेडिक्शन को प्रिंट कर दिया। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे ये ब्लैक कलर के अंदर हमारी प्रेडिक्शन है। आप एक वीक का डेटा लाना है वो भी, एक मंथ का लाना है वो भी आ जाता है, सिक्स मंथ का लाना है, वन ईयर का लाना है, ऑल डेटा सेट लाना है, you can click on that. और यही प्रॉफिट का मॉडल जो है ये इसी के अंदर लाइब्रेरी के अंदर ये सारे फंक्शन है यूजिंग प्लॉटली। इसी वजह से हमने ये वाला जो प्लॉट प्लॉटली है इसे इंपोर्ट किया था। मतलब इन्होंने प्लॉटली की इंटीग्रेशन को यूज करके बताया और साथ में बटन्स दिए हैं कि हाँ भी देख लो, वीकली डेटा देख लो। अब आप, आप समझ रहे होंगे यहाँ पे तो कुछ नहीं आ रहा, क्योंकि हमने यहाँ से इसकी विंडो नहीं ओपन की। ये विंडो आती है इसके अंदर, ये रही विंडो। मैंने इतना डेटा देखना है, ये विंडो बना दो, ये आप प्लॉटली में भी बना सकते हैं बाय द वे। ये रहा आपके पास डेटा, तो प्रेडिक्शन आपके पास हो रही।
तीन लाइनों में टाइम सीरीज हो रही है, कोई बड़ी चीज नहीं है। ये आप पड़ा है जी आपके पास कोड सारा, Prophet की लाइब्रेरी को यूज करें और इस पे काम कर लें। आप किसी भी डेटा सेट पे ये काम कर सकते हैं। आपने सिर्फ डेट और वो एक पैरामीटर चेंज करना है वाई में, दैट्स इट। सेम कोड आप यूज करें, ये मैं आपको भेज रहा हूं। आप सिर्फ डेटा सेट को चेंज करें, बाकी वो जाने उसका काम जाना है। दुनिया यहाँ तक पहुंची हुई है। बाय द वे टेंसरफ्लो बाकी चीजें भी आपको सीखनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि जुगाड़ हाथ आ गया तो इसी के बेस पे काम करना है, नो। अब आप यहाँ पे प्रेडिक्शन भी देख सकते हैं, ओरिजिनल वैल्यू को भी देख सकते हैं। वो आएगी ब्लू में, ये आएगी ब्लैक में। एक्चुअल, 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 प्रेडिक्टेड, समझ रहे हैं? एक्चुअल जो है वो आपके पास ब्लैक के अंदर है और प्रेडिक्टेड आपके पास ब्लू के अंदर है, और प्रेडिक्टेड आपकी लाइन के ऊपर आ रही है, ठीक है। अगर आप गौर करें तो साथ में आपकी प्रेडिक्टेड के साथ आपके पास स्टैंडर्ड डेविएशन भी आ रही है जो साइड पे फैला हुआ है। सो एक्चुअली वो, वो जो कहते हैं ना कि ऐसी लाइन गुजारो के सारे पॉइंट खुश हो जाएं, ये वो वाली लाइन गुजर रही है and it is fitting to the data, ठीक है। मैंने आपको ऑलरेडी, uh, दोनों डेटा सेट भेज दिए and you can run this file and it's is quite easy. All पे क्लिक करें एंड इट्स वर्किंग। अब इतना सा काम अगर आप Prophet की लाइब्रेरी से करें तो आप पूरा डेटा प्रेडिक्ट भी कर सकते हैं और उसको यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने सिर्फ आपको प्रेडिक्शंस जो है फोरकास्ट की प्रेडिक्शन वगैरह वो करके दिखाई है कि आप मॉडल के ऊपर वाई और डी एस करो, बाकी ये कोड रन करो, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन। अब एक और चीज आती है यहाँ पे, जो हमने यहाँ पे प्रेडिक्ट किया है फोरकास्ट को। आप खुद भी तो प्रेडिक्ट कर सकते हैं ना कुछ, make dot model dot predict से। So whatever you will add there वो उसकी बेस पे उसको प्रेडिक्ट भी कर देगा, ठीक है। And here you go, DF पे हमने ट्रेन किया, फोरकास्ट किया है और फिर फोरकास्ट को प्रेडिक्ट किया है। अब आप देखना चाहते होंगे कि फोरकास्ट क्या है, ये है फोरकास्ट। फोरकास्ट एक पूरा डेटा सेट है जिसके अंदर डेट है, ट्रेंड है, लोअर है, अपर है, ट्रेंड लोअर है, ट्रेंड अपर है, एडिटिव टर्म्स हैं, एडिटिव टर्म्स लोअर हैं, ठीक है। एंड फिर आपके पास अपर है, फिर वीकली है, वीकली लोअर है, वीकली अपर है, फिर ईयरली है, ईयरली लोअर है, ईयरली अपर है। अपर और लोअर भला क्या है? ये जो आपका lower confidence interval and upper confidence interval, ये जो फैलाव आ रहा है, ठीक है। तो आप खुद देखें कि आपने चार लाइनें गुजारी हैं एंड एवरीथिंग इज देयर। और ये वाई हैट है। वाई हैट पता है ना क्या होता है? प्रिडिक्टेड आउटपुट। तो ये डेट के साथ आपको वही कुछ तो मिल रहा है, अगर आप गौर करें यहां से हर डेट का आपको मिल रहा है पॉइंट। और प्लॉटली का यही फायदा, आप जाके उस स्पेसिफिक डेट पे जाएं, उसकी प्रेडिक्शन चेक कर लें।
सही हो गया। हमने दिया क्या है यहाँ पे, y की वैल्यू दी है, साथ में ds दिया है। Y था आपका लेवल और उसके बेट पे डेट दी है। Then you can predict based on your model dot predict, और आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप जाहिर बात है मॉडल की एक्यूरेसी और बाकी चीजें भी आपको चेक करनी होंगी, ठीक है। वो सारी चीजें चेक करने के लिए आपके पास दो किस्म के रूल्स होते हैं। एक्चुअल से प्रेडिक्टेड का कितना फर्क है, उसको मीन स्क्वेयर्ड एरर कहते हैं। You can calculate that one as well. There are many many things. अगर आप प्रॉफिट का वो पढ़ेंगे ना documentation, you will be amazed. तो थोड़ी सी आपने मेहनत करनी है, बाकियों ने भी। आपने इसकी परसेंटेज, डिफरेंट किस्म के जो पैरामीटर्स हैं, मैट्रिक्स हैं, वो जरूर देखने हैं और इस पे एक पूरे के पूरी एक नोटबुक बना के आपने लगानी है और ये आपके पोर्टफोलियो में चार चांद लगाने वाली है। और अगर आप पोर्टफोलियो को बना के स्ट्रीमलिट के ऊपर अपलोड करें ना, तो ये जो प्लॉट्स हैं ये बड़े अलग किस्म के आपको आउटपुट देने वाले हैं, ठीक है। या आपने नहीं करना तो ये प्लॉट जो मैं बना रहा हूँ ना, जो कर रहा हूँ, you can make GIF files और अपना ट्विटर के ऊपर अपलोड कर सकते हैं, जिस डेटा की सेंस बनती हो उसका, ठीक है। आप इसके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है, पीएनजी के ऊपर, या आप स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन कर लें और इसको ऐसे ऐसे करते जाएं, यहाँ से जूम का बटन दबाएं, जूम करते जाएं और लोगों को बताएं ये देखें जी हमारे पास ये प्रेडिक्टेड थी, ये एक्चुअल है, एंड यू कैन सी कि यहाँ पे आके चेंज आ रही है। So you can do a lot of things. जारी बात है ये आपके अपने माइंडसेट पे डिपेंड करता है। तो ये एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था आपका Prophet Model का, और ये प्रॉफिट नहीं है, प्रॉफेट है। और बेसिकली इन्होंने नाम क्यों रखा है, इसके पीछे एक साइंस है, वो आपने खुद चेक करनी है। मैं यहाँ पे इसी लेक्चर को स्टॉप करता हूँ और ये एक टाइम सीरीज का आपका एक छोटा सा प्रोजेक्ट हो गया। यार सेम चीज है, आप फोरकास्ट के डेटा पे, प्राइस के डेटा पे कर लो, आप बाकी डेटा सेट पे कर लो, जो आपका दिल करता है आप वो डेटा सेट रखो। जो आपका एक पैरामीटर है जिसको आपने वाई बनाना है ना, वो उसको वाई कह दो, बाकी को डीएस कह दो, डेट को जान दो, सब कुछ आपके पास आ जाएगा वैसे, ठीक है। प्रॉफिट होते कौन है अगर इस पे बात की जाए, जो प्रोफेसी करते हैं। ये अभी एक कमेंट भी आया कि जी प्रोफेसी या फोरकास्ट जो हमें बताते हैं कि ये हो जाएगा या वैसा हो जाएगा या ऐसा हो जाएगा, उस लिए इन्होंने ये नाम चूज किया है, जो मुझे लगता है। बाय द वे इसके ऊपर आप साइंस इसकी पढ़ेंगे पीछे तो आपको और भी समझ आ जाएगी, लेकिन the model name is Prophet और उन्होंने खुद से रखा है फेसबुक ने। We will stop recording here.